Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECT में हम डिटेल में स्टडी करेंगे TREATMENT OF DRY COUGH के बारे में। तो DRY COUGH की जिसको हम कहते हैं सूखी खांसी, तो सूखी खांसी के इलाज में उपयोगी दवाइयों के बारे में हम जानेंगे ये VIDEO LECT में कि ये ऐसी दवाइयाँ हैं कि जो DRY COUGH के इलाज में जो है वो यूज़ की जाती है। उनको दूसरे वर्ड में ANTITUSSIVE DRUGS भी कहा जाता है। तो सीखते हैं डिटेल में ANTITUSSIVE DRUGS और ऐसे मेडिकेशंस की जो DRY COUGH के इलाज में यूज़ होते हैं। तो expert lecture by AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, test series and VIDEO LECT PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और अब आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर डिसीज एंड ट्रीटमेंट और सभी मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर एक्सेस कर पाओगे अफोर्डेबल प्राइस के अंदर, और उनके पीडीएफ, पीपीटी एंड वीडियो सब जो है आप एक्सेस कर पाओगे। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए ये कोर्सेज। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर ये नंबर पे कांटेक्ट करके भी आप लिंक वगैरह एज वेल एज क्वेरी जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि DRY COUGH मतलब कि जिसको हम कहते हैं सूखी खांसी, तो ऐसी खांसी आपको आती है कि जिसके अंदर कोई म्यूकस या फिर फ्लेम जो है वो प्रोड्यूस नहीं होता। कि सूखी खांसी की डेफिनेशन ही यही है कि ऐसी खांसी कि जिसके अंदर किसी भी टाइप का म्यूकस या फिर फ्लेम प्रोड्यूस नहीं होता, सिर्फ आपको खांसी आती है। तो सूखी खांसी ऐसी खांसी कि किसी भी बलगम या कफ का उत्पादन नहीं करती। कि जब किसी पर्सन को सूखी खांसी आती है तो आप उसको चेक करो तो उसमें किसी भी तरह से आपको बलगम देखने को नहीं मिलेगा या फिर कफ भी प्रोड्यूस जो है वो वहाँ पे नहीं होता, कि जिसको हम कहते हैं सूखी खांसी। तो सूखी खांसी जो है वो ऐसी कंडीशन कि जिसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो पेशेंट को खासकर रात को ज़्यादा होता है, कि रात को इसकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब होती है। और ये होने के बहुत सारे अलग-अलग रीजंस होते हैं कि जैसे कि अस्थमा के कारण या फिर किसी एलर्जी के कारण, एसिड रिफ्लक्स के कारण कि जिसको हम जीईआरडी कहते हैं, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, नॉन रेस्पिरेटरी, सभी तरह के प्रॉब्लम्स के कारण ये सूखी खांसी हो सकती है। तो उसके रीजंस हम अच्छे से समझे तो अगर आपको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हुआ है तो उस वक्त सूखी खांसी आपको हो सकती है, जैसे कि कॉमन कोल्ड के अंदर तो कई बार सर्दी जुकाम होता है तो उसके अंदर ये सूखी खांसी होती है, बट उसके अंदर किसी भी तरह का म्यूकस जो है वो फॉर्म नहीं होता। एलर्जीज के कारण हो सकता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इरिटेंट्स जैसे कि डस्ट के कारण, कि कई बार डस्ट की आपको एलर्जी है या फिर आप डस्ट के कांटेक्ट में भी आते हैं तो भी बार बार आपको ये सूखी खांसी आती है। स्मोक के कांटेक्ट में आते हैं, एयर पॉल्यूशन या फिर चेंज होता है टेम्परेचर के अंदर या फिर मौसम चेंज होता है तो भी ये सूखी खांसी आती है। जैसे कि टेम्परेचर चेंज होना मतलब कि कि समझो कि दिन में जो है वो टेम्परेचर रहता है 36 डिग्री सेल्सियस और रात में वही टेम्परेचर समझो कि ऐसा मौसम है कि रात को वो टेम्परेचर डाउन होकर 20 डिग्री सेल्सियस जितना हो जाता है, 18 डिग्री सेल्सियस होता है या फिर 16 डिग्री। तो जब ऐसे कंडीशंस होते हैं या फिर आप ट्रैवल वगैरह कर रहे हैं और ऐसे रीजन में जा रहे हैं कि जहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी डाउन है, तो ऐसे कंडीशन में भी आपको जो है वो DRY COUGH जो है वो हो सकते हैं कि ये सब इरिटेंट्स बनते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक के लिए कि जैसे डस्ट है, स्मोक है, एयर पॉल्यूशन, तो इन सभी के कारण भी सूखी खांसी हो सकती है। फिर पोस्ट नज़ल ड्रिप के कारण, अस्थमा के कारण, एसिड रिफ्लक्स, जीआरडी, कोई वायरल इन्फेक्शन है, कोई कोल्ड जैसा हुआ है, फ्लू लाइक सिम्टम्स है, कोरोना वायरस के आपको सिम्टम्स है, एलर्जिक कंडीशन है या फिर एनवायरमेंटल इरिटेंट्स है, तो ये सभी रिस्पॉन्सिबल बनते हैं सूखी खांसी होने के लिए। तो सिम्टम्स हम देखें तो जैसे नैगिंग टिकल इन एयरवे, कि आपको ऐसा फील होता है कि कुछ आपके एयरवेज के अंदर जो है वो फंसा हुआ है और आप उसको निकालने के लिए आप बार बार जो है आपको खांसी आती है या फिर बिना किसी रीज़न कंटिन्यूसली जो है वो कफिंग रहती है, खांसी रहती है और ऐसी खांसी आएगी कि जिसके अंदर जो है म्यूकस प्रेजेंट नहीं होगा, कि new no mucus with cough, कि खांसी आ रही है बट कोई उसके अंदर आप देखो तो फ्लेम प्रोड्यूस नहीं हो रहा था, कि वो एक सिम्टम बनता है सूखी खांसी का। And the cough sound the dry, कि जैसे कोई ड्राई और ड्राई जैसा साउंड करेगा कि बिना फ्लेम का, बिना बलगम का एक ड्राई साउंड जो है वो प्रोड्यूस करेगा कफ। फिर ये कंडीशन रात को ज़्यादा ख़राब होगी कि जिसके कारण आपकी जो स्लीप क्वालिटी है वो ख़राब होगी, मतलब कि रात को अच्छे से आप सो नहीं पाओगे, कंटिन्यूसली कफिंग रहेंगी। And for a dry cough the aim is to reduce the cough symptom and to identify and treat the underlying cause of the dry cough. तो अब जो हमारी लेक्चर की जो मेन कॉन्सेप्ट है कि उसका इलाज कैसे होता है, कौन से अलग अलग मेडिकेशंस यूज़ होते हैं, तो मेडिकेशंस डिपेंड करता है रीजंस के ऊपर कि कौन से रीज़न से आपको ये सूखी खांसी हो रही है और किस तरह के सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं। तो DRY COUGH के मेडिकेशंस में हम देखें तो कफ सेंटर को सप्रेस करने वाले मेडिकेशंस के ऐसे ब्रेन के सेंटर्स की जो कफिंग प्रोड्यूस करते हैं, तो वही सेंटर्स को समझो कि हम बंद कर दे, इनहिबिट कर दे, तो क्या होगा, खांसी जो है वो आना बंद हो जाएगी। तो इसके जो मेडिकेशंस रहते हैं वो है फॉलकोडिन रहता है या फिर डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान के जो अलग अलग फॉर्मुलेशंस बहुत ही पॉपुलर है सूखी खांसी के इलाज के अंदर। तो बहुत सारे अलग अलग जो फार्मा कंपनी से वो DRY COUGH के लिए ये सिरप्स बनाती है कि जो स्पेशली DRY COUGH के इलाज में यूज़ होती है और उनके अंदर जो कोई आप इंग्रेडिएंट देखोगे तो वो आपको मिलेगा डेक्स्ट्रोमिथोर्फान या फिर उसके अंदर फॉलकोडिन रहेगा।
फिर DRY COUGH के लिए लॉजेंजिस भी अब मार्केट में अवेलेबल है कि आप यहाँ पे देखो स्ट्रेप्सिल्स के DRY COUGH के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड के ये लॉजेंजिस भी होते हैं कि जिसको आप जो है वो टॉफ़ी की तरह या फिर किसी भी चॉकलेट की तरह खा सकते हैं। ये विक्स के भी मेंथॉल या फिर अलग अलग फ्लेवर्स वाले कफ ड्रॉप्स अवेलेबल होते हैं। हॉल्स के भी अवेलेबल होते हैं कि जो कफ ड्रॉप्स या फिर लॉजेंजेस के तौर पे काम करते हैं कि जिनके इंग्रेडिएंट हम देखें तो शहद होता है, हनी, मेंथॉल रहता है, तुलसी, जिंजर, यूकेलिप्टस और डेक्स्ट्रोमेथोर्फान उनके अंदर मेन इंग्रेडिएंट रहते हैं। सिरप और टैबलेट्स की हम बात करें तो एसिटामिनोफेन है, ambroxol hydrochloride, dextromethorphan, guaifenesin, phenylephrine, pseudoephedrine जैसे इंग्रेडिएंट ये सिरप्स के अंदर खास कर रहे थे कि आप कोई भी ये सिरप देखोगे DRY COUGH की तो आपको ये सब मेडिकेशंस उसके अंदर इंक्लूडेड देखने को मिलेगी। अब घर पे किस तरह से आप इलाज करो DRY COUGH का, तो मेंथॉल के बने जो कफ ड्रॉप्स होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। ह्यूमिडिफाइड मशीन यूज़ करते हैं कि जिससे आप जो है वो ऐसी एयर ले कि जो मॉइस्चराइज एयर आपको मिले कि जिससे सूखी खांसी ना हो। सूप ले सकते हैं आप, ब्रोथ या फिर टी, इरिटेंट से दूर रहे, हनी खा सकते हैं, मतलब कि शहद वगैरह आप ले सकते हैं। गार्गलिंग कर सकते हैं सॉल्ट वाटर से। अलग अलग जैसे हर्ब जैसे कि जिंजर है, तुलसी पत्र है, वसा का है, टर्मेरिक, हनी, सभी का मिक्सचर बना के आप काढ़ा भी बना सकते हैं कि जो आपको DRY COUGH में काफ़ी हेल्प करेगा। और कई बार जो विटामिन्स की डेफिशिएंसी हो तो साथ में आप मल्टीविटामिन्स भी ले सकते हैं। तो एंटीटसिव ड्रग्स जो है वो ये कैटेगरी में सबसे पॉपुलर है कि जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर होने वाले इन्फेक्शन और उसमें भी स्पेशली ये DRY COUGH को रिलीव करने के लिए यूज़ होता है कि टसिव मतलब कि कफिंग और कफिंग को स्टॉप करने वाली दवाइयाँ मतलब कि एंटीटसिव ड्रग। तो एंटीटसिव्स का मेन रोल ही ये होता है कि आपके कफ सेंटर को कंप्लीटली इनहिबिट करना और कफिंग के जो रिफ्लेक्सेस होते हैं उनको बंद करना। और अगर समझो कि थोड़ा बहुत भी कोई म्यूकस है तो वो म्यूकस को भी वो आपकी बॉडी में से बाहर निकाल देगा और ये जो खांसी का जो प्रॉब्लम वो कम्प्लीटली क्योर हो जाएगा। तो खांसी होने से क्या होता है कि कई बार जो हमारा एयरवे जो है वो ऐसा फील करते हैं कि काफ़ी टाइट हो चुका है, ब्रीथिंग करने में भी कई बार डिफ़िकल्टी होती है, आपको ऐसा फील होता है कि कंजेशन है, स्वेलोविंग में डिफ़िकल्टी होती है, चेस्ट में टाइटनिंग हो जाता है, लंग्स जो है वो डैमेज हो सकते हैं और इरिटेशन काफ़ी होता है। तो कफ सेंटर को सप्रेस करने वाले ये मेडिकेशंस कि जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान जो है वो सबसे पॉपुलर है और ये over the counter OTC medications की लिस्ट में आता है कि बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के आप डायरेक्टली उसको जो है वो परचेस कर सकते हैं।
तो एंटीटसिव्स जो मेडिकेशंस है उनका जो मैंने अभी आपको समझाया यही पॉइंट है कि ये मेडिकेशंस कफ सेंटर को स्पेशली जो है वो कम्प्लीटली इनहिबिट कर देते हैं, जिसके कारण जो कफिंग के जो रिफ्लेक्स होते हैं वो कम्प्लीटली बंद हो जाते हैं। तो उसमें हम प्रॉपर एक पूरा क्लासिफिकेशन देखें तो कौन से ओपियोइड यूज़ होते हैं एज ए एंटीटसिव, तो उसके अंदर कोडिन जो है वो काफ़ी पॉपुलर है ओपियोइड्स के अंदर। फिर फॉलकोडिन के भी कफ सिरप्स आते हैं, इथाइल मॉर्फिन जैसे ये तीन इंग्रेडिएंट ऐसे हैं कि जिनके अंदर ओपियोइड रहते हैं कि जो एंटीटसिव्स के तौर पे काम करते हैं। फिर आप देखो दूसरे कुछ मेडिकेशंस नॉन ओपियोइड्स में से, तो वो एंटीटसिव है नॉस्केपिन है। तो नॉस्केपिन के दूसरे मेडिकेशंस के साथ कॉम्बिनेशन में ये और टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं। फिर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान तो आपको पता ही है, और क्लोफेडाइनॉल, तो ये तीन ऐसे इंग्रेडिएंट है कि जो एज अ एंटीटसिव यूज़ किए जाते हैं कि चाहे टैबलेट डोजेस फॉर्म हो, कैप्सूल हो या फिर सिरप के अंदर भी ये यूज़ किए जाते हैं। एंटीहिस्टामाइंस में देखें तो क्लोरफेनिरामाइन है, डाइफिनहाइड्रेमाइन है, प्रोमेथाजीन है, तो ये सब पॉपुलर के। जैसे आप सिप्ला का ये प्रोडक्ट देखोगे कॉप्सिस, कॉप्सिल्स, तो कॉप्सिल्स के ये जो आप लिखो लिखा है कॉप्सिल्स के अंदर कि ड्राई कॉफ सिरप, और उसके इंग्रेडिएंट्स आप देखो तो खासकर आपको उसके अंदर डाइफेनहाइड्रेमाइन जो है वो देखने को मिलेगा। फिर ये जो एक्सपेक्टोरेंट आप देख रहे थे उसके अंदर भी क्लोरफिनाइलामाइन है और दूसरे इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं कि जो एज अ एंटीटसिव्स काम करते। तो ये मेडिकेशंस ऐसे कि जो एंटीहिस्टामाइन है, स्पेशली एलर्जी के कारण होने वाली सूखी खांसी को ट्रीट करने के लिए ये सब जो है वो काफ़ी पॉपुलर है। फिर दूसरे ऐसे एंटीटसिव्स के जो हेल्प करते हैं ऐसे कंडीशन में, तो वो है ब्रोंकोडायलेटर सालब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटालिन। कई बार आप ब्रोंकोडायलेटर्स सालब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटालिन भी आप पाओगे कि इस टाइप के जो मेडिकेशंस होते हैं उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कि ये जो कॉफ सिरप आप देख रहे हो उसके अंदर आप देखोगे कि सालब्यूटामॉल एंड एम्ब्रोक्सोल है कि जो एज अ ब्रोंकोडायलेटर भी काम करेगा और एंटीटसिव भी काम करेगा, मतलब कि दोनों काम करते हैं। तो ये मेडिकेशंस कैसे काम करती है, तो यहाँ पे ब्रेन के अंदर कफ सेंटर्स होते हैं और ये कफ सेंटर्स की एक्टिविटी के कारण जो है वो कफिंग प्रोड्यूस होता है। तो ये मेडिकेशंस क्या कर देते हैं, इनहिबिट कर देती है प्रोडक्शन ऑफ कफ। जैसे कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फान जो है वो एनएमडीए रिसेप्टर को ब्लॉक करके अपनी इफेक्ट देता है कि जिसको N methyl D aspartate receptor antagonist कहा जाता है। एंड जो एंटीहिस्टामाइंस होते हैं वो रिड्यूस करते हैं म्यूकस का secretion by anticholinergic action in our body. और स्पेशली कॉमन हम देखें तो ये सब कफ सेंटर को भी सप्रेस करते हैं कि जिससे कफिंग जो है वो काफ़ी कम हो जाता है।
तो उनके हम इंडिकेशंस देखें कि कहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। तो DRY COUGH के इलाज में तो यूज़ होते हैं, बट, अ, समझे कि ओवर एक्टिव थायराइड ग्लैंड है, डायबिटीज़ है, close angle glaucoma, high blood blood pressure, तो ऐसे समझो कि आपको कंडीशन है तो ANTITUSSIVES को जो है वो यूज़ नहीं करनी है कि DRY COUGH के लिए आप यूज़ कर रहे हैं ये मेडिकेशन। पर समझो कि आपकी थायराइड ग्लैंड जो है वो काफ़ी ओवर एक्टिव है, आपको डायबिटीज़ की कंडीशन है, क्लोज एंगल ग्लूकोमा के पेशेंट है आप, या फिर आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है। फिर ऐसे कंडीशंस की जिसके अंदर आपका ब्लड प्रेशर जो है वो काफ़ी अनकंट्रोलेबल है, प्रॉपर कंट्रोल में नहीं है, या फिर सीवियर डिसीज़ है आपको आर्टरीज की या फिर हार्ट रिलेटेड, आपका प्रोस्टेट जो है वो एनलार्ज हो रहा है, तो ऐसे जो पेशेंट्स होते हैं उनको DRY COUGH होने पर ये मेडिकेशंस नहीं लेनी चाहिए। उसके बजाय आप दूसरे अल्टरनेटिव जो है वो ट्राई कर सकते हैं या फिर हर्बल जो है वो यूज़ कर सकते हैं, because ये मेडिकेशंस लेने से आपकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है या फिर दूसरे ये डिसीज़ रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो ANTITUSSIVES के कॉन्ट्रा इंडिकेशंस ये सब में आएंगे कि DRY COUGH के इलाज में मेडिकेशंस तो यूज़ होती है, बट समझो कि ये सब कंडीशंस आपके अंदर है तो आपको प्रॉपर जो है वो प्रिकॉशंस लेने चाहिए और PHARMACIST या फिर डॉक्टर के अकॉर्डिंग, अ, सलाह के अकॉर्डिंग टू ही दूसरे अल्टरनेटिव जो है वो यूज़ करने चाहिए। अब ये मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट देखें तो सबसे पहले तो ड्रॉसीनेस, कि जब भी कोई पर्सन ये मेडिकेशंस यूज़ करता है तो ड्रॉसीनेस जैसा फील होता है, नींद आती है, डिजीनेस जैसा आप फील करते हैं, कई बार हेडेक हो जाता है, विज़न कई बार ब्लर हो जाती है, स्टमक अपसेट जैसा फील होता है, नोजिया वॉमिटिंग होना, कॉन्स्टिपेशन, या फिर ये एक खास देखने को मिलता है कि dry mouth, nose and throat. तो उसके कारण आपको क्या होगा कि बार बार आपको प-, प्यास लगेगी, पानी पीने का मन होगा। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं कि जब आप DRY COUGH के अलग-अलग मेडिकेशंस यूज़ करते हैं। तो ये एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, पर ये साइड इफ़ेक्ट समझो कि और ज़्यादा ख़राब हो रही है तो तुरंत आपको मेडिकेशंस जो है वो चेंज करने चाहिए। फिर बात करें कि जो मेडिकेशंस की हमने बात की तो यूजुअली जो सिरप्स वगैरह होते हैं वो दिन में ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 15 एम एल जितनी लेनी चाहिए, और वो खासकर इस तरह से लिया जाता है कि 5 एम एल एक टाइम, दूसरा 5 एम एल जो है वो सेकंड टाइम और तीसरा 5 एम एल जो है वो थर्ड टाइम। तो इस तरह से 1 1 1 के दिन में 3 टाइम आप 5 एम एल जितना डोज जो है उसका ले सकते हैं सिरप्स का, कि वो आपके लिए रहेगा सेफ। पर समझो कि पाँच पंद्रह एम एल से ज़्यादा आप यूज़ करते हैं तो उससे ये सब साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये खास ध्यान रखें, डोज जो है वो आप प्रॉपर ले लें। तो disease and medicine related lecture ज़रूर से अटेंड करें PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, उनके पीडीएफ भी एक्सेस करें, पीपीटीज फाइल वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS और एक्सेस करिए disease and medicine related course, access करते STUDY MATERIAL, ये नंबर पे व्हाट्सएप करके आप क्वेरी सॉल्व कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.